अरे बाबर क्या हाल चाल है भैया, कैसा लग रहा है तुमको दूसरा टेस्ट भी हारने के बाद? अरे पहला टेस्ट तो तुम हार ही चुके हो चौहत्तर रनों से, अरे ये भी हार गए भैया तुम छब्बीस रनों से। अरे भैया तुमसे ना जीता जाएगा टेस्ट वेस्ट, तुम तो टी ट्वेंटी भी ना जीत पाते किसी से, तुम तो उनसे जीत पाते हो बांग्लादेश, जिम्बाब्वे और हमारे जैसी टीमों से तुम कभी ना जीत पाओगे। अरे बताओ तीन सौ पचपन रनों का स्कोर तुमसे ना बना, अबे तीन दिन बचे हुए थे लास्ट में, फिर भी तुमसे रन ना बना, पता नहीं तुमको क्या जल्दी थी भैया आउट होने की। भैया रहने दो, अब तो तुम सीरीज हार गए हो, तुम तो घर में भी ऐसे हार जाते हो भैया जैसे बाहर हार के आए हो।
अबे Ben Stokes दिमाग खराब ना करो हमारा। अबे तुम्हें क्या पता है कि चौथी पारी में बल्लेबाजी करना कितना मुश्किल होता है। अरे हमारे साथ दोनों मैचों में यही हुआ कि चौथी पारी में बल्लेबाजी के लिए भैया बहुत मुश्किल हो गई हमारे लिए, इसलिए ये मैच हम हार गए। अरे तीन सौ रन का स्कोर बहुत होता है चौथी पारी में, तुमको ये नहीं पता है। अरे वो ठीक है कि तुम जीत गए हो, लेकिन हमारे बल्लेबाज भी तो नहीं चल पाते, बस एक ही बल्लेबाज चल रहा है हमारा, ये सऊद शकील दोनों पारियों में इसी ने रन बनाए। पहली पारी में तो खैर मेरा बल्ला भी चल गया था, दूसरी में हमारा बल्ला भी कुछ लुल हो गया, एक रन बना वो भी दस गेंदों पे। अरे कोई नहीं, चलो हम इसका बदला तो तुमसे लेंगे अंग्रेज के बच्चों कभी ना कभी।
मिस्टर बाबर ये तुम कैसी बातें करती, अरे तुमसे ना होएगा ये बदले बदले का काम, तुम तो सिर्फ भाई हारने के लिए बने हो, तुम बस हारते जाओ, जीतना वीतना तुम्हारे बस का नहीं है। और फिर फिर भी तुम कभी हमसे खेलोगे तो फिर ऐसे ही हारोगे, किसी और से खेलोगे तो भी ऐसे ही हारोगे। बस तुम जिम्बाब्वे, बांग्लादेश, श्रीलंका बस इनसे जीत सकते हो, और श्रीलंका से तो खैर तुम उसमें हार गई एशिया कप में, तुम क्या जीतोगे उनसे तो अब खैर। अरे तुम तो भैया उनसे ही जीतोगे जो कोई लुल्ल टीम होंगी ज़्यादा ही, बाकी तो मुझे लग नहीं रहा कि तुम्हारी हालत देख के तुम जीत पाओगे किसी से। बाकी ठीक है यार, सीरीज हार गए, अभी तो एक टेस्ट और बचा है भाई, उसमें भी फेल कर जाएंगे, तीन जीरो से तुम्हारा सफाया करके जाएंगे हम, ऐसे नहीं जाएंगे यहाँ इतनी आसानी से। अरे बाबर भाईजान ये अंग्रेज के बच्चे क्या बकवास कर रहे हैं। अरे बाबर भैया बहुत बेइज्जती हो रही है भैया अपनी, घर में ही हम सीरीज हार रहे हैं इंग्लैंड से। अरे भैया इन अंग्रेजों से तो हमें हारना ही नहीं चाहिए, किसी और से भी हार जाए, लेकिन भैया अब तो हार चुके हैं, अब क्या ही कर सकते हैं इसमें। लेकिन बाबर भाई अभी भी एक टेस्ट मैच बचा हुआ है जो सत्रह तारीख से खेला जाएगा, भैया उसमें कुछ ऐसा करो जो ये मैच हम जीत जाएं, वरना तो भैया बेइज्जती बहुत ही ज़्यादा हो रही है अपनी, इतनी बेइज्जती तो हमारी कभी नहीं हुई। अरे बाबर भाई कोई भाई जादू टोना कुछ तो करो यार।
अरे रिजवान ये तुम कैसी बातें कर रहे हो यार, तुम पगला गए हो का? अरे भैया मैच कैसे जीते जाते हैं, कोई ये जादू टोने से जीते जाते हैं क्या मैच? अरे मैच जीते जाते हैं बल्लेबाजी के दम पर, और हमारी बल्लेबाजी के हालात तुम देख रहे हो भैया। अरे तुम्हारा खुद का ही बल्ला देख लो, तुमने क्या कमाल कर दिया, तुम भी भैया लुल्ल पे लुल्ल होते जा रहे हो, तुम किसी भी पारी में नहीं चल रहा तुम्हारा बल्ला। अब देखो इंग्लैंड के भैया दो सौ इक्यासी रन बनाए पहली पारी में, और हमने कितने बनाए, दो सौ दो रन। अबे भैया उनासी रनों की लीड उनके पास वैसे ही हो गई। अब बताओ हम जब इतने स्कोर को नहीं काट पा रहे हैं दो सौ इक्यासी रनों को, हम क्या घंटा मैच जीतेंगे? अरे भैया हम तो हारेंगे। अरे ये तो इंग्लैंड है, ऐसे हालात रहे तो हम तो भैया उनसे भी हार जाएंगे, जिम्बाब्वे से, बांग्लादेश से। अरे भैया इसमें अपनी बदनामी है।
अरे बाबर यार वो सब तो ठीक है, मुझे लगता है भैया तुम कप्तानी छोड़ दो और कप्तान कोई नया बन जाए, क्योंकि मैं ही बन जाता हूँ कप्तान। तुम्हारी कप्तानी में तुम अपनी बल्लेबाजी को सही ढंग से नहीं कर पा रहे हो, इसलिए बाबर भाई मुझे लगता है तुम कप्तानी छोड़ो, फिर देखो तुम्हारी बल्लेबाजी के जलवे हो जाएंगे, और फिर देखो भैया कप्तानी हम करेंगे, हमारे अलग जलवे हो जाएंगे।